दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ गले की खराश और गले में होने वाले दर्द की समस्या को जड़ से खत्म करने का घरेलू पाई गला खराब होना या गले में खराश रहना एक आम समस्या होती है इसके कई कारण हो सकते हैं जैसे बदलता मोसम, परदोसन, हवा, गलत खान पान, अधिक ठंडे पदार्द का खाना पीना और किसी बीमार व्यक्ति के संपर्क में रहने से गले में खराश और दर्द की समस्या हो जाती है इसलिए अपने गले का ध्यान रखना बहुत जरूरी हो जाता है नहीं तो इसके कारण अन्य समस्याइं पैदा हो जाती हैं तो आईए बिना किसी देरी के जानते हैं गले की खराश और दर्द को जड़ से खत्म करने के इस असरतार घरेल उपाए को बनाने का तरीका इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है एक से डेड़ गिलास पानी एक और ये आदा गिलास ये डेड़ गिलास पानी मैंने ले लिया है फिर इसके बाद हमने लेना है एक चम्मच साधार नमक जो हम खाने में इस्तिमाल करते हैं और यह भी हमें इसमें डाल लेना है साधार नमक गले में होने वाले दर्द और खराश की समस्या को जड़ से खत्म करने का काम करता है फिर इसके बाद हमने लेने हैं आम के पत्ते आम के पत्ते भी गले में होने वाले दर्द और सूजन की समस्या को जड़ से खत्म करने का काम करते हैं यानि गले में खराश की समस्या को जड़ से खत्म करने का काम करते हैं अब इसमें से हमें केवल दो पत्ते तोड़ लेने हैं हमें ये दो पत्ते ही चाहिए इस नुस्खे को बनाने के लिए अब आपने इने बारीक तोड़ कर इस पानी में डाल लेना है कुछ इस परकार से आपने इन दोनों पत्तों को बारीक तोड़ कर डाल लेना है तो ये देखिए दोस्तो हमने इस नुस्खे में ये आम के पत्ते भी डाल लिये हैं फिर इसके बाद हमें लेने हैं अमरूद के पत्ते अमरूद के पत्ते भी गले में होने वाले दर्द और खराश की समस्या को जड़ से खत्म करने का काम करते हैं इसी परकार से ये दो पत्ते भी हमें अमरूद के ले लेने हैं और इने भी बारी करके हमें इसमें डाल लेना है तो ये देखे दोस्तो हमने इसमें अमरूद के पत्ते भी डाल लिये हैं अब आपने इस पानी को गैस पर अच्छे से गर्म कर लेना है यानि पका लेना है आप आपने इस पानी को तब तक पकाना है जब तक कि यह 1.5 गिलास पानी एक गिलास नहीं रह जाता दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी हर नहीं नहीं आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे तो ये देखे दोस्तो हमने इस पानी को अच्छे से पका लिया है अब आपने इस पानी को चलने की मदद से चान लेना है ये देखे दोस्तो हमने इस पानी को चान लिया है और हमारे इन उसका पूरी तरह से बनकर तयार हो चुका है गले के दर्द और खराश की समस्या को जड दर्द की समस्या होती है तो आपने मेरे बताए अनुसार इस उपाई को बना लेना है और आपने इस पानी से गरारे करने है ध्यान रहे दोस्तों आपने इस पानी को बिल्कुल भी पीना नहीं है आपने इस पानी से केवल गरारे करने है दोस्तों यह इतना जबर्दस्त और तो असरतार घरेल उपाय है कि जब आप इसका परियोग करेंगे तो पहली ही बार में आपकी गले की खराश और दर्थ की समस्या में काफी आराम जाएगे और लगातार 2-3 दिन दिन तक इसका परियोग करने से आपके गले का दर्थ और खराश की समस्या जड़ से खत्म हो जा और ऐसी ही नई नई वीडियो देखने लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद